Good morning student, how are you? Okay, very good. Okay, हमने लास्ट लेक्चर में क्या क्या पढ़ा था? रिवाइज कर ले हमने क्या क्या पढ़ा था। हमने पढ़ा था क से लेके अंक तक। ओके, क से लेके अंक तक हमारी ओरल भी हो गई और क, ख, ग, घ और अंक को बुक में कैसे लिखते हैं वो भी आप सबने अच्छे से देखा होगा। ओके, आपने लिखा भी है वो बुक में अच्छे से? ये सबने, सब लोगों ने अपना अपना होमवर्क कंप्लीट किया है? वेरी गुड। ऐसे ही अपना अपना होमवर्क अच्छे से कंप्लीट करना है और अच्छे से ओरल और रिटन की प्रैक्टिस करनी है। ओके, आज हम कुछ नया सीखेंगे। आज मैं आपको सिखाने वाली हूँ एक स्टोरी। सबको अच्छी लगती है स्टोरी? यस, वेरी गुड। किसी को याद है हमने लास्ट यूनिट टेस्ट के पहले कौन सी वाली स्टोरी सीखी थी? यस, वेरी गुड। हमने सीखी थी सिंह और चूहा की स्टोरी, है ना? सब सबने वो अच्छे से लर्न करी थी, सबको बहुत पसंद भी आई थी वो स्टोरी। तो आज हम सीखेंगे अंगूर खट्टे हैं की नई स्टोरी। ओके, तो आपको क्या करना है, जल्दी से जाके अपने बैग में से वर्णमाला चित्रावली की बुक लानी है। ओके, ये वाली बुक लानी है, वर्णमाला चित्रावली, क्योंकि आज जो टीचर आपको स्टोरी सिखाने वाली है वो स्टोरी इस बुक में है। ओके, तो आप क्या करोगे, अभी जल्दी से जाओगे और अपने बैग में से बुक लेके आओगे। तब तक मैं आपको फाइव सेकेंड का टाइम देती हूँ। Okay, I will just count five numbers, you have to go and bring your book. Yes, start. Okay, one two three four and the last number is five. Okay, सब लोगों ने अपनी अपनी बुक लाई है अपने साथ? यस। तो अभी क्या करना है, वो बुक आपको खोलनी है और उस बुक में से लास्ट पेज निकालना है। कौन सा वाला? लास्ट पेज। और लास्ट पेज पे हमारी कौन सी स्टोरी है? अंगूर खट्टे हैं की स्टोरी है, जो मैं आज आपको पढ़ाने वाली हूँ। ओके, देखो सब लोग बुक में अच्छे से देखो, कौन से कौन से चित्र आपको दिखाई दे रहे हैं, कौन कौन है, कौन बताएगा? ये स्टोरी में एक लोमड़ी है, एक अंगूर का बगीचा है है ना? जिसके सारे अंगूर के गुच्छे दिखाई दे रहे हैं सबको, है ना? और एक लोमड़ी बेचारी, उसको वो क्या करना है, उसको वो अंगूर खाने हैं, इसलिए वो जंप कर रही है खाने के लिए वो खट्टे अंगूर। लेकिन अंगूर की जो हाइट है वो बहुत ऊंचाई पे है और लोमड़ी बेचारी छोटी सी है, वो इतनी जंप करने के बाद भी वो अंगूर तक नहीं पहुंच पा रही है। तो ऐसी तो वो क्या कर रही है, बार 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 उछल कूद कर रही है, मतलब जंप कर रही है, जंप कर रही है, लेकिन अंगूर ऊपर होने के कारण वो तो उसे मिल नहीं रहे, तो वो बहुत परेशान हो गई है। ओके, अभी देखते हैं, यही हम अभी इस स्टोरी में सीखने वाले हैं। क्या सीखने वाले हैं हम कि लोमड़ी कैसे उछल कूद करती है, उसने क्या क्या करा अंगूर पाने के लिए और उसे अंगूर मिले कि नहीं, ये हम आज क्या करेंगे, स्टोरी में देखेंगे। तो आप लोगों को क्या करना है, अपना बुक ओपन करके 72 नंबर का पेज निकालना है। और स्टोरी का नाम क्या है हमारा, हमारे स्टोरी का नाम है अंगूर खट्टे है। ओके, अभी मुझे एक बात बताओ, अंगूर मतलब क्या होता है? किसी को पता है अंगूर मतलब क्या होता है? यस, करेक्ट। अंगूर मतलब होता है जिसे हम ग्रेप्स बोलते हैं, ग्रेप्स। ओके, कौन से कौन से कलर के ग्रेप्स होते हैं? यस, ग्रीन कलर के, कुछ कुछ ब्लैक कलर के भी होते हैं। ओके, सबको पसंद है ग्रेप्स? ओके, उसी ग्रेप्स को क्या बोलते हैं? अंगूर। ओके, सबको समझ में आया अभी अंगूर किसे बोलते हैं? ओके, तो अंगूर खट्टे हैं। खट्टा मतलब, वाह, खट्टा मतलब तो सबको समझ में आ गया होगा। जैसे ही खट्टा ऐसे नाम लिया तो इमली की याद आती है, है ना? यस, इमली भी बहुत खट्टी होती है खाने के लिए, सबको पसंद है, सबके मुंह में पानी आ गया अभी नहीं, अंगूर और इमली का नाम लेते ही। यस, ओके, ठीक है। तो फिर हम देखते हैं आज की हमारी स्टोरी, और स्टोरी का नाम है अंगूर खट्टे हैं। ओके, सब लोग अच्छे से देखो कि टीचर क्या बोलती है। मैं एक बार आपको पूरी स्टोरी अच्छे को वो स्टोरी सुनाती हूँ, फिर मैं बोलूंगी और मेरे बाद आप लोग वो रिपीट करोगे। समझ में आया? यस, वेरी गुड। ओके, तो देखो फिर स्टोरी में क्या क्या है, टीचर कैसे सिखाती है, मैं एक बार आपको पढ़ के बताऊंगी, आपको अच्छे से वो सुननी है। ओके, चलो। एक दिन एक लोमड़ी ने अंगूरों का गुच्छा देखा।
लेकिन अंगूर बहुत ऊंचाई पर थे। क्या किया? लोमड़ी ने क्या किया? अच्छे से सुनना है। Listen carefully everyone very good एक दिन एक लोमड़ी ने अंगूरों का गुच्छा देखा, लेकिन अंगूर बहुत ऊंचाई पर थे। लोमड़ी के मुँह में पानी आ गया, वह अंगूर पाने के लिए उछलने लगी। ओके वह बार बार उछलती बार बार गिरती, पर अंगूर नहीं पा सकी। फिर उसने मुँह बिचका कर कहा, फिर उसने अपना मुँह बिचका कर कहा, छोड़ो भी, ये अंगूर बहुत खट्टे हैं। लोमड़ी चलती बनी। ओके, शिक्षा, अपनी हार को स्वीकार कर लेना चाहिए। ये क्या हो गई हमारी स्टोरी। अभी मैं, हम क्या करेंगे, टीचर एक बार बोलेंगी, उसके पीछे आपको सेम सेंटेंस रिपीट करना है। ओके, यस। एक दिन एक लोमड़ी ने अंगूरों का गुच्छा देखा। रिपीट आफ्टर मी एक दिन एक लोमड़ी ने अंगूरों का गुच्छा देखा। गुड। लेकिन अंगूर बहुत ऊंचाई पर थे। लोमड़ी के मुँह में पानी आ गया। वह अंगूर पाने के लिए उछलने लगी। करेक्ट। वह बार बार उछलती और बार बार गिरती, पर अंगूर नहीं पा सकी। फिर उसने मुँह बिचका कर कहा, यस, छोड़ो भी, ये अंगूर तो बहुत खट्टे हैं। और लोमड़ी चलती बनी। शिक्षा अपनी हार को स्वीकार कर लेना चाहिए। यस, ओके। तो ऐसे ही आपको क्या करना है, स्टोरी अच्छे से लर्न करनी है। मैं अभी आपको जल्दी से शॉर्ट में बताती हूँ कि स्टोरी में क्या क्या है। ओके, एक लोमड़ी थी और वो लोमड़ी ने क्या किया, अंगूरों का गुच्छा देखा। ओके, लेकिन अंगूर बहुत क्या थे, बहुत ऊंचाई पर थे।
तो लोमड़ी के मुँह में तो पानी आ गया, उसे लगा कि मैं अंगूर खा लूँ। लेकिन वह अंगूर पाने के लिए बहुत ज़ोर ज़ोर से उछलती रही, क्योंकि अंगूर बहुत ऊंचाई पर थे और लोमड़ी नीचे थी। वो कितनी भी उछल, उछलती, लेकिन वो क्या करती थी? यहाँ तक नहीं पहुँच पा रही थी, क्योंकि अंगूर कहाँ पर थे? बहुत ऊंचाई पर थे। वह बार बार उछलती, बार बार उछलती, लेकिन फिर से गिर जाती, लेकिन अंगूर तक नहीं पहुँच सकी। ओके, सो उसने क्या सोचा? उसने ऐसे मुँह लटकाया और बोला हम्म, छोड़ दो, ये अंगूर तो बहुत खट्टे हैं, जाने दो। उसने क्या बोला? जाने दो, अगर मुझे नहीं मिल रहे तो ये अंगूर क्या है, बहुत खट्टे हैं। और वह यह बोलकर चली गई। मतलब कि अगर उसे वो खाने को मिलते तो उसे बहुत खुशी होती, लेकिन बेचारी लोमड़ी इतनी छोटी सी और अंगूर इतने ऊंचाई पर थे, वो कितना भी प्रयास कर ले लेकिन उसे अंगूर तो नहीं मिल पा रहे थे। इसलिए उसने क्या किया, वो अपसेट हो गई तो उसने अपना मुँह ऐसे बिचकाया और बोला, छोड़ो भी, ये अंगूर तो बहुत खट्टे हैं। ओके, और वो यह बोलकर चली गई। शिक्षा क्या है स्टोरी की? अपनी हार को स्वीकार करना चाहिए। ओके, समझ में आई सबको स्टोरी? तो आपको क्या करनी है, ये स्टोरी घर पे अच्छे से लर्न करनी है। आप बार बार पढ़ोगे तो आपको अच्छे से वो लर्न हो जाएगी। ओके, तो करोगे आप लोग आज अच्छे से इसकी प्रैक्टिस? ओके, तो फिर मिलते हैं बच्चों, बाय बाय।